नारद भक्ति दर्शन में भक्ति को ठीक ढंग से समझाते हुए पूज्य स्वामी अखंडानंद सरस्वती जी महाराज कहते हैं, भक्ति में क्या-क्या होता है ये हम जानते हैं। अब वह सुनो कि भक्ति में क्या नहीं होता है। यह बतलाना इसलिए आवश्यक है कि प्रेम तथा काम निकट निकट रहते हैं। इनकी पहचान संसारी पुरुष के लिए बड़ी कठिन है। श्री उड़िया बाबा जी महाराज कहते थे, प्रेम और काम में बाल बराबर अंतर है। श्याम और काम पिता पुत्र हैं, अतः दोनों श्याम वर्ण हैं, दोनों अनुपम सुंदर हैं। तब इनका व्यावर्तक लक्षण क्या है, इन्हें कैसे जानें, किन लक्षणों से इनको अलग-अलग करें, यह जानना आवश्यक है। इसलिए काम तथा प्रेम में जो अंतर है उसे अब बतलाते हैं। नारद जी सूत्र लिखते हैं, सा न कामयमाना निरोध रूपत्वात्। भक्ति कामना वाली नहीं है क्योंकि वह निरोध रूपा है। सा वह भक्ति कामयते इति कामयमाना, कामना करने वाली कामिनी नहीं है। निरोध पारिभाषिक शब्द है, उसका अर्थ अगले सूत्र में स्पष्ट करेंगे। महर्षि अंगिरा के मध्य मीमांसा दर्शन में एक सूत्र है, अकाम्यासा। प्रेम का मार्ग है प्रियतम को सुख पहुंचाना, और काम का मार्ग है स्वयं सुख का उपभोग करना। इसे समझो, क्रिया दोनों में एक ही जैसी होती है। जैसे घर में संत आए, आज मारे भाग जगे, संत आए पाहुणा। क्रिया तो एक सी ही होती है। संत को आसन दिया, रोटी बनाकर खिलाई, संत भूखे थे, सब रोटी खा ली, कुछ बचा नहीं। इससे जो प्रेमी था उसे बड़ी प्रसन्नता हुई कि मेरा बड़ा सौभाग्य है, भूखे संत की सेवा का सुअवसर प्रभु ने मुझे दिया। किंतु दूसरे व्यक्ति ने घर आए संत के निमित्त पड़ोसी के घर से दही मंगवाया, आम मंगवाए और उनमें से अपने लिए बचा लिए।
मैं एक सज्जन के घर भोजन करने गया। देखा कि उन्होंने अपने घर के लोगों के लिए तो गेहूँ के आटे की रोटी बनवाई है और बाजरे की रूखी रोटियाँ बनवाकर एक टोकरी में रखवा दी हैं। घर में जो साधु भिक्षा लेने आते हैं, उन्हें वे बाजरे की रूखी रोटियाँ देते हैं। मेरे पूछने पर वे बोले, हम तो गृहस्थ हैं, हमारे लिए भोग वृत्ति का बढ़ना हानिकारक नहीं है, पर साधुओं को चुपड़ी गेहूँ की रोटी मिलेगी तो उनकी भोगों में प्रवृत्ति बढ़ेगी, उनको संयम करना चाहिए, इसलिए उन्हें रूखी बाजरे की रोटी भिक्षा में दे देते हैं। देखो, यह पद्धति उचित नहीं है। इस प्रकार दूसरे से संयम नहीं कराया जाता। इसी प्रकार यह भी उचित नहीं है कि अपनी जीभ की वासना तृप्त करने के लिए साधु आए हैं, इस नाम पर नाना प्रकार के पदार्थ बनाए और खा लिए। नारद जी कहते हैं, सा न कामयमाना। इसका अर्थ है, कोई भी कार्य करते समय यह देखना कि इससे प्रभु को सुख होगा या नहीं। आप कभी कोई कार्य करते हुए सोचते हैं, पिताजी जीवित होते और हमें यह कार्य करते देखते तो उन्हें कैसा लगता। धर्मात्मा पिता के पुत्र जब शराब पीते हैं, उस समय यदि उनके मन में आ जाए, पिताजी होते और जान लेते कि मैं शराब पीता हूँ, तो क्या उनसे शराब पी जा सकेगी? जब आप किसी गरीब को डांटते हैं, गाली देते हैं, तब आपके मन में कभी आया है कि दीन बंधु भगवान यहीं खड़े हैं और हमारे इस कर्म को देख रहे हैं। भक्त का यह स्वभाव है, वह प्रभु को सुख देकर सुखी होता है। हम ऐसा रूप, ऐसे गुण, ऐसी सज्जा लेकर प्रभु के सम्मुख जाएँ कि उसे देखकर प्रभु प्रसन्न हो। एक दिन अर्जुन ने श्री कृष्ण से पूछा, तुम यह रात दिन गोपी गोपी क्यों करते रहते हो? किसी के प्रेम की चर्चा आई और लगे गोपियों की प्रशंसा करने। गोपियों में ऐसी क्या विशेषता है? द्वारका की महिषियों में क्या त्रुटि है? श्री कृष्ण बोले, पार्थ, गोपियों की बात मत पूछो। गोपियाँ तो अपने शरीर की भी सेवा इसलिए करती हैं कि वह शरीर उनका नहीं, मेरा है। उन गोपियों से अधिक मेरे अत्यंत गूढ़ प्रेम का पात्र दूसरा कोई नहीं है।
गोपियां तो चलते बैठते, खाते पीते, घर का काम करते भी ध्यान रखती हैं कि वे सब काम कृष्ण के लिए करती हैं। उनका स्नान, भोजन, श्रृंगार आदि सब इसलिए था कि यह शरीर श्री कृष्ण का है। गोप गोपियां सब चाहती थी कि सब लोग कृष्ण से ही प्रेम करें, कोई ऐसा न बने जिसे देखकर श्री कृष्ण के प्रेम में किसी की अरुचि हो। व्रज में कोई कृष्ण से कुछ मांगता नहीं, वहां तो सब श्री कृष्ण को देते ही हैं। न सा कामयमाना, भक्ति कामिनी नहीं है, भक्ति श्री कृष्ण की पत्नी है और काम श्री कृष्ण का पुत्र है। अतः भक्ति काम की माता है, काम की भोग्या नहीं। भक्त के हृदय में काम के प्रति आकर्षण नहीं हो सकता। काम व्यक्तिगत सुख तक आकर अटक जाता है, किंतु भक्ति परिपूर्ण परमात्मा के समीप पहुंच जाती है। संसार का विषय सुख जीवात्मा को होता है। विषय कोई एक तो चाहिए नहीं, हजारों चाहिए। यदि एक ही विषय सदा बना रहे तो मनुष्य उससे ऊब जाएगा। आपको केवल रसगुल्ले ही खाने को दिए जाएं तो एक ही दिन में ऊब जाएंगे। विषय पुराने पड़ जाते हैं और इंद्रियों की शक्ति क्षीण होती जाती है। मन में विषय के प्रति सदा रुचि नहीं रहती, सदा भोक्तापन का भाव नहीं रहता। ये चार बातें विषय भोग में हैं। कोई ऐसा विषय नहीं है जो सदा एक रस आनंद हो। भोजन, वस्त्र, स्त्री आदि सब पुराने पड़कर आकर्षणहीन हो जाते हैं। इंद्रियों की शक्ति रोग से, बुढ़ापे से तथा उपभोग से क्षीण हो जाती है। विषय स्थिर नहीं रहते, उनका उपभोग करते करते इंद्रियां थक जाती हैं। विषय के अधिक सेवन से उनके प्रति अरुचि हो जाती है। मनुष्य सदा जिह्वा आदि इंद्रियों के विषय का भोक्ता नहीं बना रह सकता। वह थककर सोना भी चाहता है। काम मनुष्य को विषयों में फंसाकर सुखीपन का भ्रम उत्पन्न करता है।
किसी को गुड़ खाने की कामना हुई तो गुड़ खाकर एक क्षण की तृप्ति तो हुई, किंतु दूसरे ही क्षण रसगुल्ला खाने की कामना हो गई और वह दुखी हो गया। भक्ति में कामना नहीं है। एक सेवक किसी की प्रेम से सेवा करता है तो वह यही चाहता है कि सेव्य को सुख प्राप्त हो। भक्ति का अर्थ है प्रेम, सेवा। अतः भक्ति में सुख की दिशा ही बदल जाती है। सेवा करते हुए जो वेतन, पेंशन अथवा ऊपरी आय पर दृष्टि रखता है, वह तो सेवक है ही नहीं। सेवक तो वह है जो अपना सुख स्वार्थ नहीं चाहता, केवल स्वामी को सुख पहुंचाना चाहता है। तुम ठाकुर जी को गुलाब के पुष्प चढ़ाओगे, धूप दोगे तो सुगंध तुम्हें भी मिलेगी ही। यदि तुम भगवान को भोग लगाने के लिए रसोई करते हो तो प्रसाद तुम्हें प्राप्त होता ही है, किंतु कार्य का उद्देश्य बदल जाता है। भक्त अपने सब कार्य भगवान के लिए करता है। वह शौच लघु शंका भी इसलिए जाता है कि शरीर स्वस्थ रहे और भजन हो सके। निद्रा भी इसलिए लेता है कि भजन में आलस्य न आए। इस प्रकार उसकी निद्रा भी भजन ही है। भक्ति में उद्देश्य की पवित्रता है। शबरी प्रतिदिन अंधेरे में उठकर दूर तक मार्ग बुहारती थी कि उसके यहां आज श्री राम पधारेंगे। उनका यह झाड़ू लगाना भी भक्ति ही थी। भक्ति कामिनी नहीं है, उसमें अपने सुख स्वार्थ की कामना नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि उसका स्वरूप ही है निरोध। निरोध का अर्थ है रोकना। चित्तवृत्तियों को रोकना भक्ति का स्वरूप है। योगश्चित्तवृत्ति निरोधः। चित्तवृत्ति का निरोध ही योग है। किसी को कारागार में बंद कर दिया तो यह निरोध नहीं है। बहते जल को बांध बनाकर रोक दिया, यह जल का निरोध हुआ। भक्ति मन को प्रवाह में डालने वाली नहीं है, उनमें मन का निरोध हो जाता है। भगवान भक्ति को कामिनी नहीं होने देते, उसमें अन्य कामना न आए, इसका ध्यान रखते हैं। भक्त के लिए भगवान सर्वभाव में प्रकट होते हैं। भक्त जहां जहां जाता है, जहां उसकी दृष्टि पड़ती है, उसे सर्वरूप में भगवान ही दिखाई पड़ते हैं।
योग में जो योगी के चित्तवृत्ति का निरोध है, वह तो योगी का किया हुआ है, वह विक्षेप काल में टिकता नहीं। किंतु भक्ति में जो निरोध है वह भगवान का किया हुआ है, अतः वह विक्षेप तथा समाहित दोनों अवस्थाओं में बना रहता है। भगवान के परम प्रेमास्पद तीन रूप और हैं निरोध के लिए। पहला सखा, दूसरा पुत्र, तीसरा प्रियतम। जैसे कोई एकांत देखकर कोई अनुचित कार्य करने जा रहा हो, तभी एक मित्र आकर कंधे पर हाथ रख दे और कहे कि मित्र कहाँ जा रहे हो, हमें भी तो साथ ले चलो। इस प्रकार गोपाल कंधे पर हाथ रखकर रोक लेते हैं। भगवान पुत्र रूप से, शिशु रूप से भी निरोध करते हैं। एक पुरुष का अपनी पत्नी से झगड़ा हो गया। पुरुष ने कहा, निकल जाओ घर से। पत्नी बोली, मेरा कोई दूसरा घर नहीं है, मेरा घर तो यही है, मैं क्यों घर से निकल जाऊं? पुरुष बोला, तू नहीं जाती तो मैं ही यहां से चला जाता हूं। वह घर से जाने लगा तो उसका छोटा बालक आकर उसके पैरों से लिपट गया। कहने लगा, कहां जाते हो? अम्मा के पास चलो। पुरुष का क्रोध चला गया, वह हंसकर लौट आया। मधुर भाव के निरोध की बात तो प्रकट ही है। एक ही मुस्कान से चित्त अपने में लगा लेते हैं। भक्त जब काम, क्रोध, लोभ, मोह में फंसकर अपने स्वामी को छोड़कर अनुचित मार्ग पर जाना चाहता है, तब भगवान उसे रोक लेते हैं, उसका निरोध करते हैं। किंतु देवर्षि नारद यहां इस निरोध की चर्चा नहीं कर रहे हैं जो भगवान की ओर से होता है। वे तो भक्ति को निरोध रूपा कह रहे हैं, अर्थात भक्त भक्ति के साथ अपने आप ही निरोध का पालन करता है, उसके लिए निरोध स्वाभाविक है। भक्ति कामना शून्य है, इसलिए भक्ति करते रहें, मुक्ति की चाहना करते रहें, भगवान की शरण में जाते रहें। शेष अगले अंक में।